स्वागत है आप सभी स्टूडेंट का Rakesh mehra gk classes के यूट्यूब चैनल पर। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे RAS mains 2021 Postponed। मैंने पहले भी इस संबंध में दो वीडियोस बनाए हैं और मेरा वीडियोस बनाने का जो उद्देश्य था वो छात्र हित ही था। हालांकि इससे कई छात्र मुझे नाराज भी दिखे। ये आलोचना समालोचना, वैसे भी आप RAS mains की तैयारी कर रहे हो, इन शब्दों से आप बखूबी परिचित हो, इन सब का स्वागत है। लेकिन किसी भी बात को कहना और किसी पक्ष को रखना, इसका अधिकार हमें भारत का संविधान देता है। और रही बात ये गलत है या सही है, तो इसके भी दो पक्ष खड़े होते हैं। खैर, ये थोड़ी फिलोसफी वाली बातें मैंने ज्यादा कर दी, रहने दीजिए। आपके जो आलोचक विचार है मेरे प्रति, उनका भी मैं स्वागत करता हूं। लेकिन आपसे ये कहना चाहूंगा, जो भी इस Postponed के आलोचक हैं, एक बार ठंडे दिमाग से इसको विचार करें, शायद आपको इसका आंसर मिल जाएगा। जो नए बच्चे हैं, वो जो तैयारी कर रहे हैं और जो साइंस का जो Syllabus नया आया है, आज ही कुछ बच्चे आए थे, उन्होंने मुझे वो Syllabus दिखाया था, तो मुझे नहीं लगता कि उस Syllabus को इतने कम समय में किया जा सकता है। तो मेरे अनुभव के आधार पर ये जो RAS Postponed को करने से संबंधित जो ये अभियान चलाया जा रहा है, ये जायज है और मैं इनका समर्थन करता हूं। इस संबंध में कल कैंडल मार्च निकाला जा रहा है। मैं राकेश मेहरा, हमारा संस्थान है जीके को समर्पित Rakesh mehra gk classes, तो मैं हमारे क्लास के स्टूडेंट या जो मुझसे पुराने स्टूडेंट है या जो भी नए स्टूडेंट है या प्रत्येक स्टूडेंट को मैं ये कहना चाहूंगा, चाहे वो RAS की तैयारी करता हो या नहीं करता हो, इनका सहयोग करें। RAS mains वालों को तो आना ही आना है, उनका तो सहयोग बहुत ही जरूरी है, अन्य स्टूडेंट भी आए। यही बात मैं आपको इसलिए ये भी कहना चाहूंगा क्योंकि आप जानते हो कि जो भी एग्जाम हो रहे हैं वर्तमान में, उनमें गड़बड़ घोटाला चल रहा है। रीट का एग्जाम देख लीजिए, एनटीपीसी का देख लीजिए, उसके रिजल्ट के संबंध में आप देख लीजिए कैसे बवाल मचा, ग्रुप डी का देख लीजिए, प्री मेन कर दिया।
तो इस संबंध में आप लोगों ने विरोध किया था तो सकारात्मक परिणाम निकले। अब इसमें क्या होता है, हर स्टूडेंट को एक होना चाहिए। स्टूडेंट एक ही होता है, उसके हम स्टूडेंट ही कहते हैं। वो चाहे आईएएस की तैयारी करता हो, चाहे वो ग्रुप डी की तैयारी करता हो, चाहे वो ग्राम सेवक की तैयारी करता हो, चाहे वो पटवारी की या RAS की तैयारी करता हो, वो स्टूडेंट ही कहलाता है। इसलिए मैं आपसे कहना चाहूंगा कि इनका सहयोग करें। और कल मैं आपको बताना चाहूंगा कैंडल मार्च के बारे में। 2 फरवरी 2022 कल रिद्धि सिद्धि गार्डन जयपुर, यहां पर कैंडल मार्च निकाला जा रहा है। बुधवार है, शाम को सवा पांच बजे आप वहां इकट्ठे हो जाइए। शांतिपूर्ण तरीके से ये कैंडल मार्च निकाला जाएगा ताकि हम सरकार और आयोग को ये बता सकें कि स्टूडेंट के साथ डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष किसी भी प्रकार के अन्याय को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो आप सबके सहयोग का मुझे इंतजार रहेगा। आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं वापस रिपीट कर दूं, कल शाम सवा पांच बजे रिद्धि सिद्धि गार्डन जयपुर 2 फरवरी 2022 बुधवार को RAS mains postpone करवाने से संबंधित आप सभी स्टूडेंट सहयोग करें। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। धन्यवाद। नमस्कार।